नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं चातुर्मास स्पेशल कार्यक्रम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस बार 29 जून से लेकर 23 नवंबर 2023 तक 19 साल के बाद चार नहीं पाँच महीने का होगा चातुर्मास। दूसरा पॉइंट, चौवालीस सर्वार्थ सिद्धि योग, पाँच पुष्य नक्षत्र, नौ अमृत सिद्धि योग इस दौरान होंगे। कौन से पाँच दान हैं जो आपके जीवन में पुण्य ला सकते हैं, कष्ट दूर कर सकते हैं और सभी प्रकार की चिंताओं को दूर कर सकते हैं? प्रिय साथियों, अगर आप अपनी ज्योतिष या अध्यात्म से संबंधित कोई समस्या है तो आप उससे पर्सनली मिल सकते हैं। फ़िलहाल मैं अपनी अमेरिका और यूके की यात्रा पर जा रहा हूँ। 16 जून को न्यूयॉर्क रहूँगा, 17-18 जून न्यूजर्सी, 19 जून मैरीलैंड, 20, 21, 22 जून को लास वेगस, 23, 24, 25 जून को लॉस एंजलिस, 26, 27, 28 जून सैन फ्रांसिस्को, 29, 30 जून और 1 और 2 जुलाई को मैं लंदन यूके रहूँगा। भारत लौटने पर 8 और 28 जुलाई को मुंबई, 9 जुलाई नागपुर, 15 जुलाई गुड़गांव गुरुग्राम, 16 जुलाई देहरादून, 22 जुलाई दिल्ली, 23 जुलाई को कोलकाता, 29 जुलाई को सूरत बड़ौदा और 30 जुलाई को अहमदाबाद रहूँगा। आप यहाँ रहते हैं तो मुझसे मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आइए अपने विषय पर लौटते हैं। इस वर्ष गुरुवार 29 जून आषाढ़ माह के शुक्ल पक्षी एकादशी के दिन से चातुर्मास प्रारंभ हो जाएँगे। जैसा कि नाम से ही संकेत मिलता है, चातुर्मास व्रत चार महीने की अवधि के लिए होते हैं। ये पर्व आमतौर पर आषाढ़ माह के देवशयन एकादशी से शुरू होते हैं और कार्तिक माह के उत्तरायण एकादशी पर समाप्त होते हैं। इस समय में श्री हरि विष्णु योग निद्रा में लीन रहते हैं, इसलिए किसी भी शुभ और मांगलिक कार्य नहीं किए जाते, मना ही है। इसलिए इस दौरान आपने देखा होगा कि शुभ और मांगलिक नहीं, मांगलिक कार्य नहीं करते हैं, शादी ब्याह नहीं होते हैं और जैसे ही समाप्त होता है नवंबर दिसंबर के बाद कितनी शादियाँ होती हैं। तो चातुर्मास में पहला महीना श्रावण जो भगवान शिव को समर्पित है, विशेष रूप से सोमवार। अगला महीना भाद्रपद है, गणेश चतुर्थी, कृष्ण अष्टमी सहित त्योहारों का महीना रहेगा। इसके बाद आश्विन माह आता है और महत्वपूर्ण त्योहारों में दुर्गा पूजा, नवरात्रि, दीपावली आदि शामिल है और अंत में कार्तिक दीपावली उत्सव इस महीने में समाप्त होते हैं। पर इस बार 2023 में दो श्रावण माह होने के कारण यह चातुर्मास चार महीने का न होकर गुरुवार 29 जून से गुरुवार 23 नवंबर कार्तिक शुक्ल पक्ष देव उठनी एकादशी तक यानी पाँच महीने का चातुर्मास रहेगा। यह योग न तो अशुभ है और न ही चिंतनीय है। इसमें चौवालीस सर्वार्थ सिद्धि योग, पाँच पुष्य नक्षत्र और नौ अमृत सिद्धि योग होंगे। ऐसा संयोग करीब 19 साल बाद बन रहा है, जब चातुर्मास पाँच माह के हो रहे हैं। ऐसा संयोग पहले 2004 में हो चुका है।
प्रिय साथियों, अति विशेष, अति महत्वपूर्ण, जीवन को सार्थक, सुखमय बनाने, मोक्ष पाने की अति अद्वितीय पर्व है। चातुर्मास आध्यात्मिक प्रगति का निर्धारण करने में इसका गहरा योगदान रहा है। इस अवधि में भगवान श्री विष्णु पाताल लोक में राजा बलि के द्वार पर यानी क्षीर सागर में विश्राम शयन करते हैं। दूसरी ओर पृथ्वी के सभी तीर्थ ब्रज में आकर निवास करते हैं। विष्णु के विश्राम शयन काल में या शयन काल के कारण चातुर्मास के सभी दिनों में विवाह आदि कोई शुभ और मांगलिक कार्य नहीं होते हैं। पर शास्त्र के मत के अनुसार चातुर्मास नियम, जप, हवन, स्वाध्याय अथवा व्रत का अनुष्ठान अवश्य करना चाहिए, दान पुण्य करना चाहिए। पिछले वर्ष भारतीय विक्रमी संवत दो हजार उन्यासी यानी 79 अर्थात अंग्रेजी वर्ष 2022 के बीच का अंतराल देखें तो 2022 प्लस सत्तावन is equal to two zero seven nine यानी सत्तावन वर्ष आगे चल रहा है। पंचांग के अनुसार उसी तिथि पर यही त्योहार आते हैं, लेकिन अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार वह आगे पीछे इसलिए हो जाते हैं कि हिंदी कैलेंडर में हर तीसरे साल adhik mas होता है। इस स्थिति में एक माह की अवधि बढ़ जाती, इसीलिए अंग्रेजी कैलेंडर की गणना के हिसाब से त्योहार आगे पीछे होते हैं, उनका क्रम बदलता है। इस बार एक adhik mas के साथ दो श्रावण मास होने से बहुत कुछ बदला है। इस कारण सभी व्रत और पर्व त्योहार की त्योहार भी देरी से आएंगे। चातुर्मास भी पांच माह के हो रहे हैं। दीपावली पर्व सत्रह दिनों की देरी से आएगा। खैर, पांच माह के दौरान जितना भी संभव हो दान पुण्य करें, साधु संतों की सेवा करें, साधना व्रत करें और जितने भी सरोवर है, नदी है, वहां पर स्नान करना चाहिए। आपके कई तरह के कष्ट इससे दूर हो जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, चातुर्मास के दौरान जितना हो सके धार्मिक ग्रंथों को पढ़ें, पूजा करें, इससे जीवन में आध्यात्मिक शांति मिलती है। प्रतिदिन सुबह और शाम को 20-20 मिनट का ध्यान और सूर्य नमस्कार जरूर करें। चातुर्मास में ब्रह्मचर्य का पालन करें और अधिक से अधिक समय तक मौन रहें। प्रतिदिन सुबह और शाम को भगवान शिव के साथ भगवान विष्णु जी की पूजा करें, इससे सभी ग्रहों के अशुभ प्रभाव समाप्त होंगे। चातुर्मास में पांच तरह के दान करने चाहिए। पहला है अन्न दान। किसी गरीब या जरूरतमंद को, पशु हो या पक्षी को भोजन करवाइए। दूसरा दीपदान। नदी के जल में दीपक छोड़ें या मंदिर में दीपक जलाएं। तीसरा वस्त्र दान। किसी गरीब या जरूरतमंद को वस्त्र जरूर डोनेट करें। चौथा है छायादान। कटोरी में सरसों के तेल में अपना चेहरा देकर उसे शनि मंदिर में दान कर दें। पांचवा श्रम दान। किसी मंदिर, कोई भी पार्क में, कोई भी हॉस्पिटल हो सकता है, वहां पर श्रम दान करना चाहिए, यानी मेहनत करिए। जितना हो सके लोगों की सहायता करिए, आपका पुण्य बढ़ेगा और जो अगले जन्म में, इस जन्म में पुरुषार्थ करेंगे, संचित कर्म होंगे, प्रारब्ध बनेगा। तो मेरे प्रिय साथियों, आपको और आपके परिवार को दान करने के लिए, व्रत पर्व पूजा पाठ करने के लिए, ध्यान करने के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देना चाहता हूं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। हरि रूठे गुरु ठौर है।
गुरु रूठे नहीं है ठौर, यानी ईश्वर रूठ जाए तो गुरु है, लेकिन गुरु रूठ जाए तो कोई नहीं है। जीवन में सबसे बड़ा स्थान गुरु का होता है। जिसके जीवन में गुरु ना हो, वह कितना भी बड़ा धनवान हो, कीर्तिवान हो, उसके जीवन में पूर्ण रूप से सवेरा नहीं हो पाता है। वास्तविक जीवन का आरंभ तो जीवन में गुरु के पदार्पण के बाद ही होता है। आप कोई भी पूजा अर्चना करते हैं, विशेष सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको गुरु दीक्षा प्राप्त करना जरूरी है। जीवन में गुरु का होना जीवन की सार्थकता के लिए अति आवश्यक है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम तक ने महर्षि विश्वामित्र को गुरु बनाया था, तो वहीं संत कबीरदास जी ने रामानंद को, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण परमहंस को अपना गुरु बनाया। गुरु ज्ञान भी देते हैं, शिक्षा भी देते हैं और दीक्षा भी देते हैं। आप भी 3 जुलाई गुरु पूर्णिमा पर गुरु दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं और आप मुझसे उसी दिन 1 मिनट के लिए टेलीफोन पर, वीडियो कॉल पर बात भी कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करके दीक्षा के लिए पूरी जानकारी आप प्राप्त कर लीजिए, क्योंकि गुरु कीजिए 10 पांचा, जब तक मिले न सांचा, शीस कटाए गुरु मिले तो भी सस्ता जान। आपको और आपके परिवार को गुरु पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएं।